क्यों ऐसा किया जा रहा है? टारगेट किया जा रहा है, कहीं बहराइच में गोली मार दी जा रही है, चौबीस चौबीस गोली, एक गोली नहीं।
मतलब तुम खुद किसी को मौत की सजा दे दोगे? तुम जो संविधान की बात करते हो, संविधान सब खत्म, कोर्ट खत्म, मतलब तुम तो शरिया कानून लागू करने वाले हो यहाँ पर।
इनका वोट कहाँ से बन रहा है, राजनीतिक तुष्टिकरण कहाँ से हो रहा है, इन्हें वो करना है, बाकी इन्हें किसी से मतलब नहीं है। सनातनी केवल राम को ना माने, राम भी माने, केवल कृष्ण को मानने से काम नहीं चलेगा। बांसुरी वाले कृष्ण को माने, लेकिन चक्रधारी उस घनश्याम को माने जिसने केवल द्रौपदी के लिए द्रौपदी का वस्त्र खींचने पर महाभारत हो गई थी।
और मैं तो कह रहा हूँ lawrence bishnoi को आज लोग कह रहे हैं आतंकवादी, मैं तो उसका दीवाना हूँ भाई, बहुत बढ़िया काम कर रहा है लॉरेंस भाई।
जिस तरह से शिवपाल सिंह यादव ने बयान दिया है, बोला है कि वो लड़का कौन था जो दूस-, दूसरे के घर में घुस के झंडा उतार रहा था, क्या उनका ये बयान सही है? वो खुद सपा पार्टी, एक पार्टी के होके ऐसा बोल रहे हैं।
देखो, मेरे तो लड़के ने झंडा उतारा, उसका रीजन क्या था? अगर मैडम एक चीज़ बताओ, अगर कोई ऊपर से छत में से मुझे पत्थर मारेगा, मैं छत पे जाऊंगा तो सही, और जो मुझे करना होगा थोड़ा बहुत मैं करके ज़रूर आऊँगा। उसके बाद ठीक है, उसने झंडा उखाड़ भी दिया, अच्छी बात है, उखाड़ा, मैं तो कहा उखाड़ के उनके <laughs> डाल देना था, वो झंडा गलत करा उनने। <coughs> मतलब तुम इतने बड़े हो गए, तुम खुद के फैसले कर लोगे, मतलब तुम खुद किसी को मौत की सज़ा दे दोगे। तुम जो संविधान की बात करते हो, संविधान सब खत्म, कोर्ट खत्म, मतलब तुम तो शरिया कानून लागू करने वाले हो यहाँ पर। हाँ, मतलब इन लोगों की मानसिकता मैडम देखो आप, ये इस देश में हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई, सिखों से कोई दुश्मनी नहीं, ईसाइयों से कोई दुश्मनी नहीं, इस कम्युनिटी से क्यों दुश्मनी है? क्योंकि ये कम्युनिटी कभी गलत को गलत बोलती ही नहीं है। अभी ओवैसी के भाषण आए और उसके बाद दूसरे वो अक-, मौलाना अखिलेश के भाषण आए, हाँ, वो क्या कह रहे हैं, मतलब योगी सरकार गुंडागिर्दी कर रही है। मैं कह रहा हूँ अखिलेश, मौलाना अखिलेश से, अरे सर थोड़ी तो शर्म कर लो, आपके बच्चे बड़े हो रहे हैं कल के दिन, हो सकता है आप सत्ता से हट जाए, आपके बच्चों के संग में ये हरकत हो सकती है, तो आप क्या करोगे? किसी के, किसी की माँ का लाल चला गया, किसी का पति चला गया, किसी के बच्चे का बाप चला गया, वो तुम्हें नहीं दिख रहा। तब तो कोई मौन व्रत लेके खड़े हुए थे, जैसे उनके गोली लगी इनकाउंटर में, वो सारे के सारे विधवा औरतों के चूड़ियाँ तोड़ के रोड में खड़े हो गए। क्यों? इनको पता है मुस्लिम वोट बैंकिंग के लिए मुस्लिम वोट बैंक इनसे जाना नहीं है, ये तो लिखित है, मुसलमान कहीं वोट नहीं देगा वहीं वोट देगा। अब इन्होंने क्या करना है, हिंदुओं को बंटवाना है, और उसमें से बंटवाने के, बंटवाने के बाद उन्हें पता पच्चीस परसेंट सत्तर परसेंट हिंदू हमारी तरफ आ जाएगा। ये खेल खेला। अब जैसे आप रोहिणी का ले लो, अब जो बीजेपी कहती थी हमारे राज्य में द-, बम धमाका नहीं हुआ, आज देखो बम धमाका भी करके दिखा दिया। हाँ, अब ये साबित करना चाह रहे हैं धीरे धीरे, ये इनकी चलने वाली तो वैसे भी नहीं है।
तो बम धमाका जो आज सीआरपीएफ स्कूल के सामने हुआ है, उस पर आतिशी ने बोला है कि जैसे महाराष्ट्र में अंडरवर्ल्ड, जैसे मुंबई में अंडरवर्ल्ड काम करता है, वैसे दिल्ली में भी अंडरवर्ल्ड है।
भैया अंडरवर्ल्ड है कौन? ये इन्हीं के आदमी तो अंडरवर्ल्ड भी। हाँ, इससे पहले क्यों नहीं? अब पता है कि इलेक्शन होने वाले हैं ना अब, अब ये ऐसे अभी, अभी तो इनने ट्रेलर दिया है ये, अभी इसके अलावा कई, कई सारे आदमी, ये आदमी को जान भी लेंगे। आपको बता रहा हूँ, आपके कैमरे के माध्यम बच के रहना, सरोजनी नगर वाला मत बोलना। मैं खुद भगा था वहाँ से, भाई साहब साँसें फूल गई थी मेरी। सरोजनी नगर में जब बम फटा था, फटा नहीं था, वहाँ पे घोषणा कर दी यहाँ पे बम रखा हो भगो यहाँ से। ये दोबारा करने वाले हैं। और मैं तो कह रहा हूँ lawrence bishnoi को आज लोग कह रहे हैं आतंकवादी, मैं तो उसका दीवाना हूँ भाई, बहुत बढ़िया काम कर रहा है लॉरेंस भाई, आप करते रहो, आप हमारे, मैं आपके सपोर्ट में हमेशा बोलता रहूँगा। लोग जब अफजल गुरु को अपना फेवरेट दीवाना मान सकते हैं, भाई तुम तो देशभक्ति लोग हो। तुम्हारा lawrence bishnoi ने ऐसा कोई गलत काम नहीं किया। उसने एक छोटी सी बात करी थी सलमान खान से कि भाई आप जाओ हमारे मंदिर में माफ़ी मांग लो। मतलब सलमान खान इतना बड़ा हो गया, वो माफ़ी नहीं मांगेगा किसी, किसी की मतलब आस्था को उसने मार दिया, उसके माफ़ी नहीं मांगेगा।
पर आज तक तो यही बोलते हैं, उनके जो फादर है सलीम खान, वो खुद बोल रहे हैं कि मेरे बेटे ने, अ, ज-, ब्लैक, अ, ब्लैक बक नहीं मारा है, हमारे, मेरे, मेरे बेटे ने काला हिरण नहीं मारा है।
आपके चैनल से बता दो, सलमान खान माफ़ी तो मांगनी पड़ेगी और बिश्नोई तेरे से मंगवाएगा, क्योंकि बिश्नोई समाज के सबसे बड़ा मान्यता वाले हिरण की पूजा करते हैं, वो नहीं बख्शेगा। अगर माफ़ी नहीं मांगी तो अपनी मौत को बुलावा दे रहा सलमान खान। क्यों मैं इतना बड़ा माफ़ी क्यों नहीं मांग रहा भाई तू? हैं? अब बाबा सिद्दीकी की मौत के लिए ये सारे अपनी चूड़ियाँ तोड़ के रोने लग गए। अब मेरे को अब जब गुलशन कुमार की मौत हुई थी तब ये पार्टियाँ कर रहे थे, क्यों? मैम इन लोगों का चाहे सलमान खान हो शाहरुख खान हो, ये चाहे कैमरे के सामने कुछ ही बोले, इनका मकसद वहीं तक है, ये स्पष्ट होता है। अभी तो आमिर खान, आमिर खान भी माफ़ी मांगेगा। इसने एक फिल्म में, पीके फिल्म में हमारे श्री भगवान को भीख मांग, वो बाथरूम बंद करते दिखाया, हाँ ये भी माफ़ी मांगेगा। जैसे मुनव्वर फारूकी माफ़ी मांग रहा ना अभी कि भाई मुझसे गलती हो गई, इससे पहले क्यों नहीं माफ़ी मांगी, तब तो बहुत मजाक उड़ा था भगवानों का। तो lawrence bishnoi बहुत बढ़िया कर रहा है और सना, पक्का सनातनी आदमी है और देशभक्ति आदमी है, और उसके सपोर्ट में मैं तो कहता हूँ हर बंदे को lawrence bishnoi बनना चाहिए, देशभक्त बनना चाहिए। और जब ये अफजल गुरु का समर्थन कर रहे हैं तो lawrence bishnoi का समर्थन को आप लोगों को भी करना चाहिए, यही बोलूँगा।
मैं आप, सर मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि जिस तरह से सांप्रदायिक हिंसाएं देश में बढ़ती जा रही है, अभी, अ, आंध्र प्रदेश में ये देखने को मिला था कि एक, अ, व्यक्ति मंदिर में घुस के माता की मूर्ति पे लात मारता है और जब विश्व हिंदू परिषद या हिंदू महासभा के लोग कल प्रदर्शन कर रहे थे तो उन पे, अ, लाठीचार्ज होता है। ये कहाँ तक सही है?
देखिए, बंगाल की बात करें तो
बंगाल की मैं बात नहीं कर रही, मैं आंध्र प्रदेश तेलंगाना की बात कर रही हूँ।
देखिए, स्थितियां तो पहले नहीं वही स्थितियां रही हैं। और क्यों ऐसा किया जा रहा है, टारगेट किया जा रहा है, कहीं बहराइच में गोली मार दी जा रही है, चौबीस चौबीस गोली, एक गोली नहीं, किसी ने उठा के बिस्तर के नीचे से, तकिए के नीचे से उठा के मार दी, चौबीस गोलियां।
माता के शोभा यात्राओं पे हमले हो रहे हैं, टारगेट किया जा रहा है। तुम नास्तिक हो तो ये तुम्हारा आत्मिक विषय है, लेकिन तुम टारगेट यदि सनातन कर रहे हो तो तुम नास्तिक नहीं, नीच हो। और आपके माध्यम कंट्रोवर्सी है, लेकिन बोलूंगा, आज बोलने की आवश्यकता है। सनातन में करके तुम सनातन का विरोध कर रहे हो तो तुम में और उस कोई अंतर नहीं है, क्योंकि उसको धर्म से नहीं धंधे से मतलब होता है। इन्हें भी वही है। इनका वोट कहाँ से बन रहा है, राजनीतिक तुष्टिकरण कहाँ से हो रहा है, इन्हें वो करना है, बाकी इन्हें किसी से मतलब नहीं है। मोमिता को मार दिया जाता है क्योंकि वो एक हिंदू बेटी थी। साक्षी को मार दिया जाता है शाहबाद देरी दिल्ली में पत्थर से एक व्यक्ति मार देता है मुस्लिम, तो वो एक हिंदू की बेटी थी। प्रियंका को मार दिया जाता है आपके बल्लभगढ़ में गोली से क्योंकि वो एक हिंदू की बेटी थी। एक श्रद्धा को छत्तीस टुकड़े कर दिए जाते हैं। तो ऐसा मैं पूछना चाहूँगा, आज पूछता है भारत कि वो आज अपने समुदाय विशेष की लड़कियों के साथ क्यों नहीं करते? क्यों? क्योंकि टारगेट हमें किया जा रहा है, हम टारगेट नहीं कह रहे। लेकिन मैं कह रहा हूँ हिंदू कहाँ क्यों नहीं जागृत हो रहे हैं? इतना कुछ होने के बाद भी कितने सहिष्णु हो गए भाई, कितने? राम जी को हम केवल इसलिए नहीं पूछते एक राजा के पुत्र थे, उन्होंने दानव दलन किया था, संहार किया था राक्षसों का। तो आज सनातनी केवल राम को ना माने, राम भी माने, केवल कृष्ण को मानने से काम नहीं चलेगा। बांसुरी वाले कृष्ण को माने, लेकिन चक्रधारी उस घनश्याम को माने जिसने केवल द्रौपदी के लिए द्रौपदी का वस्त्र खींचने पर महाभारत हो गई थी। ये देश मोमबत्ती जलाने वाला का देश नहीं है, ये सीता के अपमान पर लंका जला देने वाला का देश है। ये एक द्रौपदी का अपमान होने पर महाभारत करा देने वाला का देश है। ये देश जौहर का समर्थन करता है, लेकिन कब? जब अपनी आत्मा पे आ जाए। लेकिन क्यों ऐसी स्थिति होनी पड़ी? क्यों ऐसी स्थितियां देश में दोबारा ना हो? ऐसी स्थितियां, चाहे वो बंगाल है, चाहे वो आंध्र प्रदेश है, कहीं भी ऐसा हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम सहन कर रहे हैं। हिंदू केवल सहिष्णु नहीं, सज्जनता अच्छा गुण है, लेकिन अतिशय सज्जनता भी कायरता कहलाती है, और ये कायरता ही हो गई है। नपुंसक बनने के नहीं, सनातनी शेर हैं जो शेरों का, शेरों के साथ खेल कर बड़े होते हैं। क्यों हम अपने उसको भूल गए हैं? क्यों अपने विवेक को भूल गए? क्यों अपनी, अपनी आत्मबल को छोड़ दिया हमने? क्यों? हम राम को माने तो राम की भी माने, हम कृष्ण को मानते कृष्ण को भी माने, कृष्ण की माने कृष्ण की भी माने। और जिस देश के लिए मैं कह रहा हूँ, चाहे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई भी है, जिसकी इस देश की प्रगति के लिए, इस देश के विकास के लिए, उत्थान के लिए, जिसकी दिल की धमनियां, जिसकी रक्त की कणिकाएं नहीं धड़कती हैं, तो वो क्षमा चाहूंगा आपसे, वो देशभक्त नहीं है, वो देश का नागरिक नहीं, वो गद्दार है। और ऐसे गद्दारों की जरूरत नहीं है हमें, चाहे वो सलमान खान है, शाहरुख खान है, चाहे कोई भी है।
और रही बात, अब भाई गुंडे मारे जा रहे हैं तो गुंडे मारे जा रहे तो तुम क्यों सीना पीट रहे हो, हैं? और मैं एक बात कहूंगा, सेना को आदेश थमा दो, घाटी गैर नहीं होगी, जहां तिरंगा नहीं दिखेगा उसकी खैर नहीं होगी। और उसको बता देता हूं, आज इन जातियों का इलाज जातिवाद में बटे बटे, देश को बचाना है तो चौहानों को छोड़िएगा, शिवा राणा कृष्णा जी की नीति अपनाइए, ना लगाइएगा नारे, खींचिएगा तलवारें, बम बम बोलिए ना बम फोड़ आइए। ये हमारे बाबा सत्यनारायण मौर्य जी की कविता है। वो कह रहे देखो, हम अहिंसा परम धर्म को मानते हैं, लेकिन धर्म ही खतरे में आ जाए, धर्म हिंसा तथैव चय को भी हम मानते हैं। हम वसुधैव कुटुंबकम को मानते हैं, हम अनेकता में एकता को मानते हैं, लेकिन जब हम ही खतरे में आ जाए फिर कहते हैं अहिंसा परमो धर्मा, धर्म हिंसा तथैव च, धर्मो रक्षित धर्म रक्षिता, धर्मो अंति हंता। ये भी हमारे शास्त्रों में लिखा है। हिंदुओं, इसको पढ़ करके धर्म की रक्षा के लिए खड़े हो जाना, नहीं तो विनष्ट कर दिए जाओगे। ये सत्तावन देश कभी हमारे होते थे, आज देश में कीटनाश कीट बढ़ गए हैं, कीटनाशक डालने की आवश्यकता है। और योगी जी से कहूंगा, हाफ मर्डर नहीं फुल चाहिए, हाफ वो सॉरी एनकाउंटर नहीं फुल चाहिए, क्योंकि उन्होंने उसको कहाँ, पहली बात तो इसकी जांच हो, 24 गोलियां आई कहाँ से, पत्थर कहाँ से आए, छतों पे रखे गए थे ना। वो कह रहे हैं कि जो वो, वो तो जो है संवेदनशील क्षेत्र था, तो संवेदनशील क्षेत्र में क्यों कहाँ से आए पत्थर, 24 गोलियां कहाँ से आई?
ये संवेदनशील क्षेत्र हमेशा मुसल, मुसलमान क्षेत्र ही क्यों, जहाँ पे मुसलमान बहुल्य क्षेत्र होता है वही हमेशा कैसे संवेदनशील क्षेत्र हो जाता है?
तो वही बता रहे हैं ना, वो जो नाक वाले हैं, लाल टोपी वाले, वो कह रहे हैं ना ये बात। अच्छा, हमें आज तक समझ में नहीं आए, किसी धर्मात्मा के पक्ष में आज तक खड़े नहीं मिले मुझे वो। उनकी पार्टी के कोई जो है मोहित खान वगैरह, वो बेकरी वाला, वो कर बलात्कार कर देते हैं, उनके समर्थन में मिलते हैं वो खड़े। वो कोई, कोई जो है आतिक मेमन जैसा गुंडा मारा जाता है, कोई विकास दुबे जैसा है ना, वो मार, उनके समर्थन में खड़े मिलते हैं वो। किसी सज्जन शरीफ के साथ क्यों नहीं मिलते? क्यों पता है? क्योंकि उनके पाले हुए गुर्गे हैं। अब जिसने पाला उसको दर्द होता है कि नहीं? उन्हें भी हो रहा है, ठीक है ना। और मैं एक बात कह रहा हूँ, आपको समझा रहा हूँ भाई, लोग सुधर जाओ, तो सुधार दिए जाओगे। और तुम कह रहे हो ना, तुम उन्हीं के पक्ष में खड़े हो ना, तो बता दो ना तुम वही हो। क्यों नहीं बताते? नहीं बताएंगे ना। और हम फिर भी कहना चाहते हैं, ना डरेंगे ना डराएंगे, जो सत्य है सबको बताएंगे। और हम सत्य के साथ हैं और हम न्याय के साथ हैं, हम अहिंसा को मानते हैं। और अब हिंसा को भी अपनी, अपना जीवन खतरे में है तो उसको अपनाना पड़ेगा। जब, जब व्यक्ति, जब कोई जानवर अहिंसक हो जाता है तो फिर उसको हलवा पूड़ी नहीं खिलाई जाती, ठीक है ना? दुष्ट नहीं माने तो हिंसा बहुत जरूरी है। तो इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, जय भारत।
बहराइच हिंसा को एक हफ्ते हो चुके हैं, इस पे सियासत गर्म है। उत्तर प्रदेश हो चाहे महाराष्ट्र हो चाहे तेलंगाना हो, हर जगह ये देखा जा रहा है कि इसको लेकर सियासत हो रही है, हर जगह से बयान आ रही है। शिवपाल सिंह यादव जो खुद सपा पार्टी से है, उन्होंने बोला है कि इसमें हिंदुओं का ही कसूर है। आप किस तरह से इसको देखते हैं?
देखिए, वो राजनीतिक चश्मे से मत देखिए, आतंकवादी हो, क्रिमिनल हो, कोई हो, उसको सिर्फ एक क्रिमिनल बोलिए, उसको ना हिंदू है, ना मुस्लिम है, ना सिख है, ना ईसाई है। आतंकवादी का कोई जात नहीं होता है, कोई धर्म नहीं होता है, और उस पर कट-, कड़ा से कड़ा जो है ना एक्शन तुरंत लेना चाहिए, जैसा कि योगी बाबा ले रहे हैं और एकदम सही ले रहे हैं। और रास्ता हमारा जो है ना बिल्कुल सही जा रहा है, हमारा देश बिल्कुल सही जगह जा रहा है और सही रास्ते पर जा रहा है।
तो आपको क्या लगता है जो डबल इंजन की सरकार अभी उत्तर प्रदेश में जिस तरह से कानून व्यवस्था चला रही है वो सही है?
बिल्कुल, अरे वो तो देखिए, वि-, विपक्षी का काम है, कोई अमृत भी अगर ला करके देंगे ना मोदी सरकार तो उसको ए तो, तो जहर है, जहर है, छुओगे तो मर जाओगे, खाना तो बहुत दूर की बात है, वो जहर बताएंगे तो वो जहर बताएंगे, इनका धर्म है, इनका ड्यूटी है। अगर ऐसा नहीं बोलेंगे ना तो लोग उनका जो है वोटर्स जो है वो उनका, उनका जो है ना बस में, उनका पॉकेट में कैसे आएंगे? तो अपने वोटर्स को लुभाने के लिए कि भाई ये जो भी दे रहा है मोदी सरकार, अमृत भी ला कर दे रहा है ना, तो उसको जहर बताएंगे। ये इनका ड्यूटी है, इनका काम है। हमारा देश जो है ना सही रास्ते पर जा रहा है। आने वाले समय में बाबा ही देश को चलाएंगे और यह देश महाकाल का है, यह देश श्री राम लला का है, यह देश श्री कृष्ण भगवान का है, यह देश गुरु गोविंद सिंह साहिब जी का है। और यह जो देश है ना, आने वाला समय में हम जितना जल्दी हो सके बाबा जी को यहाँ जो है लाल किला से आवाज हम सुनना चाहते हैं कि मैं योगी आदित्यनाथ ईश्वर की शपथ लेता हूँ, जितना जल्दी हो सके, हमारे पास पेशेंस नहीं है। देखिए हम सताए हुए हैं, 1070 साल से हम सताए हुए हैं, 800 साल हमें जो है मुगल हमें परेशान किया, मारा, हमें लूटा, हमारे संसाधन को लूटा, हमारा विरासत, हमारा संस्कार सब कुछ लूट के ले गया। 800 साल, एक दो दिन नहीं, सोचिए। उसके बाद 200 साल अंग्रेज हमें मारे, लूटे, हर वो कुकर्म किए जो कि हम बर्दाश्त किए, सत-, सताया हमें। आ-, 800 साल और 200, 1000 साल हो गया ना। अब आ जाइए 70 साल, 70 साल ये हमें काले अंग्रेज जो है ना ये हमें परेशान किए। जितना अंग्रेज और मुगल नहीं सताए उससे 1000 गुना ज्यादा हमें, हमें सता करके छोड़े हैं ये कांग्रेस वाले। और संसाधन भी इतना ज्यादा लूट लिए हैं कि उन लोग 1000 तक जो नहीं लूटा था वो उससे ज्यादा संसाधन हमारे लूट लिए भारत देश का। ये नेहरू का जो है ना, ये जो न-, नहर के किनारे से जो भाग के आ गए थे, थोपा हुआ second prime minister, first prime minister हमारे बोस थे, सुभाष चंद्र बोस। ये थोपा हुआ फर्स्ट सेकंड प्राइम मिनिस्टर जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनका सिगरेट और शिकार जो है ना, लंबा लंबा सिगार होता था, पूरा दांत यहाँ का सड़ गया था, ऐसे टानते थे ना, यहाँ पूरा दांत काला काला हो गया था। लंदन, फ्रांस और पेरिस से इनका सिगार आता था, हवाई जहाज से, हवाई जहाज से इसका कपड़ा धुलने इनका जाता था। ये इन लोग जो है ना बर्थडे और केक काटते थे हवाई जहाज में। तो ये इतना रईसी किए हैं, इतना रईसी किए हैं कि कोई कहने लायक नहीं। तो इनका जो है ना उस समय दो, दो वक्त की रोटी का क्या ये होता था, वह उस समय का आवाम से पूछते, अधि, अधिकांश लोग जो है ना कुपोषण का शिकार थे उस समय 1947 के समय जब देश तुरंत आजाद हुआ। तो इन लोग इतना रईसी किए हैं। तो ये जो है ना, देखिए मैं बार बार कहता हूँ हिंदुओं, हिंदुओं तुम्हारी जो है ना एक कांग्रेस पार्टी तुम्हारी पार्टी नहीं है। कांग्रेस पार्टी मतलब हिंदुत्व का बर्बादी, कांग्रेस पार्टी मतलब भारत की बर्बादी, कांग्रेस, कांग्रेस पार्टी, कांग्रेस पार्टी मतलब जो है ना ये थाल में सजा करके और जो है ना कश्मीर जो है ना पाकिस्तान को दे देगा। कांग्रेस पार्टी मतलब एक थाल में सजा करके स्विट्जरलैंड इतना बड़ा जमीन जो है ना चा-, चाइना को दे दिया। और कांग्रेस नहीं चाहिए, कांग्रेस मतलब जो है ना ये इनका जो है ना पाकिस्तान के साथ दांत काटी रोटी का मित्रता है। पाकिस्तान के पैर में चोट मारो तो कांग्रेस को दर्द होता है और कांग्रेस के पैर में चोट मारो तो ये जो है ना पाकिस्तान को दर्द होता है। इन लोग दोनों एक दूसरे का इष्ट देव है, एक दूसरे का पूरक है, दोनों दो देह एक जान है। आज मैं बार बार कहता हूँ, यहाँ का जमीन खोदो तो मंदिर निकलेगा, यहाँ का जमीन खोदिएगा तो मंदिर निकलेगा, और भ्रष्टाचार को खोदिएगा ना तो कांग्रेस निकलेगा, और कांग्रेस को खोदिएगा ना तो मुगल निकलेगा। मटर को कैसे खोलते हैं तो इसमें से निकलता है ना कीड़ा एक ऐसे, वैसे ही जो है ना ये जो है ना ये जो कांग्रेस को खोदिएगा तो आपको मुगल निकलेगा। तो सारा देश कह रहा है no more Gandhi, no more Gandhi, और गांधी नहीं चाहिए, हम सताए हुए हैं। हम जो है नरेंद्र मोदी साहब हाथ जोड़ के फैसला लेते हैं, कूटनीति से काम चलाते हैं, लेकिन योगी बाबा जो है त्वरित फैसला के लिए जाने जाते हैं, त्वरित फैसला के लिए जाने जाते हैं योगी बाबा। वो तुरंत जो है ना बुलडोजर एक्शन ले लेते हैं, तुरंत जो है ना कार्रवाई करते हैं। उनके पास सुदर्शन चक्र है, वो तुरंत छोड़ देते हैं। तो हम बाबा मॉडल, बाबा मॉडल जो है ना सारा देश मांग रहा है। आने वाले समय में हम उनको प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं।